नमस्कार दोस्तों, aaosikhen चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं ये खूबसूरत सा लेडीज़ बूट लाई हूँ। छः नंबर पैर के लिए ये लेडीज़ लेडीज़ बूट है। देखिए कितना खूबसूरत है और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। बहुत जल्दी बनके ये तैयार होता है। इसे बनाने के लिए मैंने बावन फंदे डाले हैं और दस नंबर की सिलाई यूज़ किया है। पूरा सॉक्स ये दस नंबर की सिलाई पे ही बनेगा। तो बावन फंदे डाल के मैंने छः लाइन का बॉर्डर बनाया है उल्टा उल्टा बुनते हुए। और छः लाइन का बॉर्डर बनाने के बाद देखिए तीन उल्टे फंदों की धारी सामने से और तीन पीछे से आई है। और छः लाइन का बॉर्डर बनाने के बाद दो लाइन मैंने प्लेन बुना है, यानी आगे से सीधा और पीछे से उल्टा। अब अब इस दो लाइन में मैंने 25 फंदे इधर रखे हैं 25 फंदे इस साइड में रखे हैं और सेंटर के दो फंदों पे देखिए ये जाली बनाया है। सेंटर के दो फंदों पे जाली बनाया है। तो दो लाइन बुनने के बाद तीसरे लाइन में हम अपना सेकेंडरी कलर अटैच करेंगे। तो सेकेंडरी कलर अटैच करने के बाद तीन फंदा सीधा, एक, दो, तीन और चौथा फंदा स्लिप करेंगे। फिर तीन फंदा सीधा, एक, दो, तीन और चौथा फंदा स्लिप करेंगे। तो इन्हीं चारों फंदों को बुनते हुए हम सेंटर में आ जाएंगे। तो तीन फंदा सीधा और चौथा फंदा स्लिप करते हुए हम बीच में आ गए हैं। तो यहाँ पे देखिए दो फंदे हुए, दो फंदा होने के बाद ये बीच के दो फंदे आ गए। ये एक जाली जो बढ़ा था वो हमने इधर बुन लिया। अब उन अपनी ओर करेंगे और इन दोनों फंदों के देखिए ये जो सेंटर के दो फंदे हैं इनके दोनों तरफ हमें जाली डालना है। तो उन अपनी ओर करेंगे और जाली डालते हुए एक सीधा फंदा, इन दोनों फंदों को हम सीधा बुन लेंगे। अब फिर इन दोनों फंदों के दूसरे साइड में भी हमें जाली डालना है। तो उन अपनी ओर करेंगे और जाली डालते हुए दो फंदा बुन लेंगे। ये एक बुना और ये दो। अब एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर तीन फंदा सीधा, एक, दो, तीन। नेक्स्ट फंदा स्लिप करेंगे, फिर तीन फंदा सीधा, एक, दो, तीन। नेक्स्ट स्लिप करेंगे, तीन फंदा सीधा। तो इसी तरह करते हुए हम पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे।
और रॉन्ग साइड से बुने हुए फंदे, पहला फंदा ऐसे स्लिप कर लेंगे, उन दूसरी ओर करेंगे और बुने हुए फंदे सीधा बुनेंगे और स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लेंगे। बुना उन दूसरी ओर करेंगे, बुना हुआ फंदा सीधा, उन अपनी ओर करेंगे और स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लेंगे। अब देखिए हम सेंटर में आ गए हैं, तो उन दूसरी ओर करेंगे, दो फंदों को सीधा बुनेंगे और उन अपनी ओर करेंगे। देखिए ये जाली वाला फंदा है तो इसे उल्टा बुनेंगे, बीच के दो फंदों को इसे हम उल्टा बुनेंगे और इस जाली को उल्टा। शेष सभी फंदे सीधा बुनेंगे और स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप करते जाएंगे। उन अपनी ओर करेंगे, स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप करेंगे, उन दूसरी ओर करेंगे, बुना हुआ फंदा सीधा। तो इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। सेकेंडरी कलर से दो लाइन बुनने के बाद अब अगला दो लाइन प्राइमरी कलर के उनसे, तो पहला फंदा सीधा, दूसरा स्लिप करेंगे, फिर तीन फंदे सीधे, एक और ये स्लिप किया हुआ फंदा ये दूसरा रहेगा और इसके साइड वाला फंदा तीसरा। देखिए बुने हुए फंदों में से बीच का फंदा हम स्लिप करेंगे, फिर तीन फंदे सीधे, एक ये स्लिप किया हुआ फंदा दो और तीन, नेक्स्ट स्लिप करेंगे, फिर तीन फंदे सीधे। तो ऐसे ही एक फंदा स्लिप करते हुए और तीन फंदा सीधा बुनते हुए, देखिए ये बीच का फंदा है, तीन फंदों में से ये बीच का फंदा है तो ये स्लिप होगा, और ये स्लिप किया हुआ फंदा है तो ये और इसके दोनों साइड वाले फंदे ये सीधे बुन लिए जाएंगे। अब देखिए ये जाली वाला फंदा है तो इसे हम सीधा बुन लेंगे। अब यहाँ पे हमें देखिए ये दो सेंटर के फंदे हैं, इनके दोनों तरफ हमें जाली देना है, तो ऐसे चढ़ा के ले जाएंगे। उन देखिए ये हमारा दूसरी तरफ है, ऐसे ऊपर से घुमा के ये वापस दूसरी तरफ ले जाएंगे और दो फंदे सीधे, फिर घुमा के ले जाएंगे, अगला फंदा सीधा नेक्स्ट फंदा हमें स्लिप करना है। नेक्स्ट फंदा देखिए ये बीच का फंदा है, दूसरा फंदा है, तो इसे स्लिप करेंगे। फिर अब हमारा पैटर्न चालू हो जाएगा, यानी तीन फंदा सीधा और चौथा स्लिप करना है। तीन फंदा सीधा और चौथा स्लिप करना है। तो तीन फंदा सीधा बुनते हुए और चौथा फंदा स्लिप करते हुए पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। और रॉन्ग साइड से देखिए फ्रेंड्स, जाली उल्टा बुना जाएगा, बीच के दोनों फंदे उल्टे और दूसरी साइड का भी जाली ये उल्टा बुना जाएगा। शेष सभी फंदे सीधे और स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लेंगे। बुना हुआ फंदा सीधा बुनेंगे, ऊन अपनी ओर करेंगे और स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लेंगे। इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। अब फिर अगला लाइन हम अपने सेकेंडरी कलर से बुनेंगे, तो पैटर्न वही रहेगा, तीन फंदा सीधा और नेक्स्ट फंदा है, देखिए ये स्लिप किया हुआ फंदा इसे स्लिप कर लेंगे और ये तीन फंदे बुने हुए हैं तो इन्हें हम सीधा बुन लेंगे। ये देखिए ये स्लिप किया हुआ फंदा है तो इसे स्लिप कर लेंगे और ये तीन फंदे बुने हैं तो इन्हें सीधा बुन लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, तीन फंदे सीधे बुने गए हैं, ये चौथा फंदा हमें स्लिप करना है। अब ये देखिए दो फंदे हमारे सेंटर के आ गए हैं, तो इसके दोनों तरफ हमें जाली देना है, इसलिए ऊन ऐसे घुमा के ऊपर से लाएंगे और अगले दो फंदे सीधे, फिर इसके साइड में हमें जाली देना है, इसलिए ऊन घुमा के लाएंगे। अब ये फंदा दूसरा फंदा है, यानी इसे हमें स्लिप करना है और उसके बाद हमारा पैटर्न चालू हो जाएगा, यानी तीन फंदा सीधा और नेक्स्ट स्लिप करना है। तीन फंदा सीधा, नेक्स्ट स्लिप करना है। और रॉन्ग साइड से बुने हुए फंदा सीधा बुनेंगे, स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लेंगे और सेंटर के चार फंदे यानी जाली से जाली तक हम उल्टा बुनेंगे, शेष सभी फंदा बुना हुआ फंदा सीधा और स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लेंगे।
अगला छः लाइन हम प्राइमरी कलर के उनसे प्लेन बनाएंगे, यानी आगे से सभी फंदे सीधे और पीछे से उल्टे। और यहाँ हमारे सेंटर में दो फंदों के दोनों तरफ में हर सीधी लाइन में जाली देना है। तो छः लाइन बुन के मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, प्राइमरी कलर से छः लाइन बुना जा चुका है और अब छः लाइन का ये डिज़ाइन बनाया जाएगा। तो शुरुआत हमें ऐसे ही करना है, यानी तीन फंदा सीधा, नेक्स्ट फंदा स्लिप करना है, फिर तीन फंदा सीधा, नेक्स्ट फंदा स्लिप करना है, तीन फंदा सीधा, नेक्स्ट स्लिप करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, तीन फंदा सीधा और एक फंदा स्लिप करते हुए हम सेंटर में आ गए हैं। तो ये यहाँ पे तीन फंदा सीधा हो गया, यानी कि अगला फंदा हमें स्लिप करना है। अब ये दो हमारे सेंटर के फंदे हो गए जिसके दोनों तरफ हमें जाली देना है। तो ऊन ऐसे चढ़ा के ले जाएंगे और इन दोनों फंदों को सीधा बुन लेंगे, फिर ऊन चढ़ा के लाएंगे, नेक्स्ट फंदा को हमें स्लिप करना है, फिर अपने पैटर्न को चालू रखना है, यानी तीन फंदा सीधा, नेक्स्ट स्लिप करना है, तीन फंदे सीधा, नेक्स्ट स्लिप करना है। तो इस तरह हम देखिए हमारा ये तीन डिज़ाइन बना है, एक दो तीन, और बीच में छः छः लाइन का ये प्लेन बनाया है, यानी कि आगे से सीधा और पीछे से उल्टा। तो देखिए बॉर्डर के बाद दो लाइन प्लेन, फिर छः फंदे का छः लाइन का डिज़ाइन, फिर छः लाइन प्लेन, फिर छः लाइन का डिज़ाइन, छः लाइन प्लेन, छः लाइन का डिज़ाइन, और उसके बाद दो लाइन हम प्राइमरी कलर से सीधा, आगे से सीधा और पीछे से उल्टा। तो इतना बना के मैं आपको दिखाती हूँ। और प्रत्येक सीधे लाइन में हमें इस सेंटर फंदे के दोनों तरफ देखिए ये जाली डालना है। प्रत्येक सीधी लाइन में हमें सेंटर फंदे के दोनों तरफ में जाली डालना है। तो मैं इतना कंप्लीट करके अभी आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, तीन डिज़ाइन कंप्लीट हो चुके हैं और, और बीच में ये छः छः लाइन का गैप है। तो डिज़ाइन कंप्लीट होने के बाद मैंने थ्रेड काट लिया है और अब हमें दो लाइन प्लेन बुनना है, यानी आगे से सीधा और पीछे से उल्टा, और हम इसको ऐसे लपेटते जाएंगे।
तो देखिए फ्रेंड, प्लेन बुनते हुए, सीधा बुनते हुए हम सेंटर में आ गए हैं और अब ऊन अपनी ओर करेंगे और जाली देते हुए इन दोनों फंदों को सीधा बनाएंगे। फिर हम जाली देंगे और शेष फंदे सीधे। और रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टे। देखिए फ्रेंड्स, हमने रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टे बुन लिए। अब हम आगे से भी उल्टा ही बुनेंगे और पीछे से भी, यानी फ्रंट से भी हम उल्टा ही बुनेंगे और बैक साइड से भी उल्टा ही बुनेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, सभी फंदे उल्टा बुनते हुए मैं सेंटर तक पहुंच गई हूँ। तो इधर ये 42 फंदे हैं और सेंटर का एक फंदा भी मैं इसमें बुन लूँगी। तो ये हो गए 43 फंदे। अब हम यहीं से मुड़ जाएंगे। अब हम दूसरी साइड में ना जाके यहीं से मुड़ जाएंगे और सभी फंदों को उल्टा बुनते हुए फ्रंट से भी और बैक से भी दोनों साइड से सभी फंदों को उल्टा बुनते हुए 60 उल्टी धारी कंप्लीट करूँगी। तो मैं आपको कंप्लीट करके दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये 7 उल्टे फंदों की धारियाँ आ गई हैं। 1 2 3 4 5 6 और 7। अब हम क्या करेंगे कि दो दो फंदों को एक साथ लेंगे, एक फिर दो, फिर इसको बाएं सिलाई में चढ़ाया, फिर दो को एक साथ लिया, तीन, फिर बायां वो चढ़ाया, दो को एक साथ लिया, चार और पाँच। तो हमने यहाँ पे पांच फंदे घटा दिए। अब जो फंदे बाकी हैं अब हम उन्हीं को दोनों साइड से उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये फ्रंट साइड से ग्यारहवां उल्टे फंदों की ग्यारहवां धारी चलने जा रही है।
और ये देखिए ऐसे इसको पलटेंगे तो ये दोनों एक बराबर आने चाहिए। तो सात धारी कंप्लीट करने के बाद हमने यहाँ पांच फंदे घटाए थे और ये ग्यारहवां जाली, अरे ग्यारहवां लाइन ये कंप्लीट हुआ है। तो अब क्या करेंगे कि सात फंदे हम घटाएंगे। पहली बार हमने पांच फंदे घटाए थे, अब की हम सात फंदे घटाएंगे। दो दो फंदों को एक साथ लेते जाएंगे और दो का एक करते हुए सात फंदे घटाएंगे। एक, ये दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। अब इस फंदे को बाएं हाथ की सिलाई में लगा देंगे, चढ़ा देंगे और ये हमारा पार्ट कंप्लीट हो गया। अब ऐसे ही हूबहू हमको इधर के पोर्शन में भी हमको ऐसे ही बुनना होगा। तो अब हमको ये धागा हम काट लेते हैं, थोड़ा लंबा छोड़ के ये धागा हम काट लेते हैं। और इसको यहाँ पे ज्वाइंट कर लेते हैं। और अब उल्टा उल्टा बुनते हुए ऐसे ही हमें सात धारी इस साइड भी कंप्लीट करना होगा। सभी फंदे उल्टा बुनते हुए सात धारी कंप्लीट करना होगा, सामने से भी उल्टा और रॉन्ग साइड से भी उल्टा बुनते हुए। देखिए फ्रेंड्स, ये छह धारियाँ कंप्लीट हो गई हैं और अब ये सातवीं धारी है। तो इसमें हम दो दो फंदों को एक साथ लेते जाएंगे और दो का एक कर लेंगे। तो इस तरह हम पांच फंदे घटा लेंगे, तीन, चार और पाँच। तो हमने देखिए पांच फंदे घटा लिए। अब शेष फंदों को हम दोनों तरफ से उल्टा बुनते हुए तीन धारी और बनाएंगे। तो ये सातवां धारी बन रहा है और टोटल हमें दस धारियाँ बनानी है। तो दस धारी बना के मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये दस लाइन कंप्लीट हो गया है और अब इसको ऐसे मोड़ने पर ये इसके बराबर होना चाहिए, लेकिन ये कम है, यानी कि एक लाइन और हमें बुनना है।
एक लाइन और हमें बुनना होगा। देखिए फ्रेंड्स, ये ग्यारहवां लाइन कंप्लीट हो गया। हम फिर राइट साइड में आ गए हैं और अब देखिए इसको ऐसे बेंड करने पर ये इसके बराबर हो गया है, ये दोनों बराबर हो गया है। तो अब क्या करेंगे कि सात फंदा हम घटा लेंगे, दो दो फंदे को एक साथ लेते जाएंगे, उल्टा बुनते हुए सात फंदा घटा लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। और इसके साथ ही हमारा ये लेडीज़ शू कंप्लीट होता है। अब हमें इसे उल्टा करना है। इन दोनों धागों को हम बांध लेंगे। ये हमारे सिलाई करने के काम आ जाएगा। और फिर अब हम इस बड़े धागे से इन दोनों सिलाइयों में से एक एक फंदा लेंगे और उल्टा बुनते हुए दो का एक कर लेंगे, या हम चाहें तो तीसरे सिलाई में दोनों सिलाइयों में से एक एक फंदे ऐसे उतारते जाएंगे। एक बार पहली सिलाई से, एक बार दूसरी सिलाई से, दोनों सिलाइयों से क्रमशः एक एक फंदे लेते हुए दोनों सिलाइयों से क्रमशः एक एक फंदे हम तीसरी सिलाई में उतारते चले जाएंगे। तो दोनों सिलाइयों के फंदे हमने तीसरी सिलाई में कर लिया है और ये गले वाली सिलाई से हमने फंदे उतारे हैं। दोनों सिलाइयों में से एक एक फंदे लेंगे और दो का एक कर लेंगे और पीछे वाला फंदा है इसको ऐसे इस पर चढ़ा देंगे, या फिर इसको भी बाएं सिलाई में ले लेंगे और अब तीन तीन फंदे लेंगे। देखिए ये तीन फंदे लेंगे, तीन का एक कर देंगे। देखिए ये दो दो फंदे का ग्रुप बना हुआ है। देखिए अब क्या करेंगे कि इसको भी बाएं, बाएं सिलाई में चढ़ा देंगे और तीन तीन फंदे लेंगे और तीन का एक करते चले जाएंगे। हाथ हमें बहुत, इसको बहुत टाइट नहीं करना है।
तीन तीन फंदे लेते जाएंगे और तीन तीन का एक करते जाएंगे। इसको भी बाईस लाइन चढ़ाएंगे, तीन दो फंदे लेंगे और ये तीसरा फंदा हुआ, तीनों को एक साथ लेके तीन का एक। तो ऐसे ही करते हुए हम सारे फंदे घटा लेंगे। इसे हम बहुत टाइट नहीं करेंगे वरना हमें पहनने में तकलीफ़ होगी। तो तीन तीन फंदे लेते जाएंगे और तीन का एक करते हुए सभी फंदे क्लोज कर लेंगे। और अब ये इसको ऐसे निकालेंगे, टाइट करेंगे और इसको काट देंगे क्योंकि हमारे पास इधर बहुत लंबा धागा बचा हुआ है। अब इसकी सिलाई करनी है यहाँ पे और फिर आगे की तरफ ये। अब हम सुई में धागा डाल लेंगे और नॉर्मली जैसा भी हम सिलते हैं वैसे सिलना शुरू कर देंगे। और फिर हम ऐसे फोल्ड करेंगे। देखिए ये ऐसे है, इसको इस तरफ फोल्ड करेंगे और फिर यहाँ से सिलते हुए एक साइड से सिलते हुए दूसरी साइड में चले जाएंगे।